Hello, good morning and welcome back friends. आप देख रहे हैं golden era education YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे 12 दिसंबर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनते हैं सारे इस लेसन में कंप्लीट करेंगे। साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। आफ्टर देन आप इसकी PDF डाउनलोड कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में इसकी PDF आपको मिल जाएगी। पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब प्लस उस साइड में बेल आइकन इस तरह का नीचे आपको दिख रहा है, इसे आप जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी कंटिन्यू बिना मिस हुए। तो सबसे पहले बात करते हैं लास्ट वीडियो की क्विज की। देखिए क्वेश्चन था कल की क्विज का, निम्न में से किस दिन को बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स या बीएसएफ स्थापना दिवस मनाया गया है? तो आपका राइट आंसर था कल की क्विज का 1 दिसंबर, इसका सही आंसर था। अब बात करते हैं देखिए आज की करंट अफेयर की। पहला प्रश्न देखिए, विश्व बैंक द्वारा जारी माइग्रेशन एंड रेमिटेंस रिपोर्ट 2018 के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो देखिए विश्व बैंक ने हाल ही में एक नई जो यहाँ पे रिपोर्ट जारी की है, माइग्रेशन एंड रेमिटेंस रिपोर्ट जिसका नाम है, ठीक है। और इसके संबंध में देखिए कथन दे रखे हैं, देखना कौन सा इनमें से सही है। पहला ऑप्शन बोल रहा है कि इस रिपोर्ट में सबसे ऊपर भारत को नाम है या भारत को रखा गया है। तो इस रिपोर्ट में पहला नंबर किसको मिला है? पहला रैंक भारत को मिला है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे बोल रहा है कि इसके अनुसार 2018 में भारत में 80 अरब डॉलर का धन प्रेषण हुआ है, तो ये भी यहाँ पे सही है। तीसरा जो ऑप्शन बोल रहा है इस रिपोर्ट में दूसरे स्थान पर चीन रहा है, तो ये भी सही है। तीनों ऑप्शन आपके सही है। थोड़ा सा अब इस रिपोर्ट के बारे में हम डिटेल से जान लेते हैं। देखिए इस रिपोर्ट का मतलब क्या है, माइग्रेशन एंड रेमिटेंस रिपोर्ट 2018। इसका मतलब होता है कि जो धन प्रेषण के मामले में कौन सा देश सबसे आगे है, यानी कि धन प्रेषण बोले तो मान लीजिए मतलब कि धन प्रेषण का मतलब मैं आपको बताता हूँ सिंपल लैंग्वेज में, कोई भी भारतीय मूल का व्यक्ति जो विदेश में रह रहा है और वहाँ से जो पैसे है वो भारत में ट्रांसफ़र करता है, कैसे भी, जैसे कि ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू या फिर डाक के थ्रू, कैसे भी अगर जो पैसे ट्रांसफ़र करता है भारत में, उसी को बोला जाता है धन प्रेषण, ठीक है। तो इस मामले में जो है भारतीय सबसे आगे हैं विदेशों से भारत में पैसा भेजने के मामले में, ठीक है। ये होता है माइग्रेशन एंड रेमिटेंस, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इस रिपोर्ट के अनुसार भारत सबसे ऊपर है। उसके बाद में यहाँ पे अगर बात करते हैं इस रिपोर्ट के अनुसार 2018 में भारत में जो धन आया है विदेशों से वो कितना आया है, 80 अरब डॉलर का जो है धन प्रेषण हुआ है भारत में विदेशों से इस रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है। और यहाँ पे देखिए पिछले टाइम की अगर मैं बात करता हूँ 2017 और 2016 की रिपोर्ट के अनुसार, तो पिछले दो सालों में भी जो है भारत टॉप पे ही रहा था और इस बार भी भारत टॉप पे रहा है, ठीक है। तो लगातार ये तीसरी बार भारत जो है इस रिपोर्ट में पहले स्थान पर है। अब देखिए यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
हाल ही में अग्नि फाइव मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है, इसके संबंध में कौन सा कथन सही है? तो आपका यहाँ पे पहला कथन बोल रहा है कि इसकी मारक क्षमता 5500 से 8000 किलोमीटर है, तो बिल्कुल सही है। जो अग्नि फाइव है इसका हाल ही में सफल परीक्षण किया गया है और इसकी मारक क्षमता कितनी है, 5500 से और 8000 के बीच में इसकी मारक क्षमता, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट जो ऑप्शन है ये बोल रहा है कि यह सतह से सतह मार करने वाली मिसाइल है। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, डायरेक्ट पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि जो अग्नि फाइव है वो किस तरह की मिसाइल है, तो आपको ध्यान रखना है ये सतह से सतह मार करने वाली मिसाइल है, ठीक है, एक बैलिस्टिक मिसाइल है। तो ये वाला कथन भी आपका सही है। दूसरी नेक्स्ट कथन बोल रहा है कि इसका परीक्षण उड़ीसा के अब्दुल कलाम द्वीप से किया गया है, तो ये भी सही है। यहाँ पे पूछा जाएगा कि, कि यहाँ मतलब कि इसका जो परीक्षण है वो कहाँ से किया गया है, तो आपको ध्यान रखना है अब्दुल कलाम द्वीप से किया गया है जो कि उड़ीसा में है। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट है कि यह एक स्वदेशी मिसाइल है, तो ये भी बिल्कुल सही है। ये किस टाइप की मिसाइल है, देश में ही अपने भारत में ही जो है इसका निर्माण किया गया था इस मिसाइल का। तो आपके चारों ऑप्शन सही है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, उपयुक्त सभी यहाँ पे सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, 11 दिसंबर को यूनिसेफ का स्थापना दिवस मनाया गया है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो देखिए यहाँ पे करंट में तो यही बना है क्वेश्चन की जो यूनिसेफ है उसका स्थापना दिवस किस दिन मनाया गया है, तो आपको ध्यान रखना है 11 दिसंबर को मनाया गया है। लेकिन मोस्टली यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है वो यही बनता है कि इसका हेडक्वार्टर पूछ लिया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ पे स्थित है, ये है न्यूयॉर्क के अंदर, ठीक है। और न्यूयॉर्क कहाँ स्थित है, ये है अमेरिका का शहर है, वहीं पे इसका यूनिसेफ का हेडक्वार्टर है। इसकी स्थापना हुई थी 11 दिसंबर 1946 को यूनिसेफ की स्थापना की गई थी। और इसका स्थापना क्यों की गई थी, जो उस टाइम पे जो सेकंड वर्ल्ड वार हुई थी, द्वितीय विश्व युद्ध, उसी के दौरान जो बच्चे वगैरह अपंग वगैरह हो गए थे, ठीक है, तो उनके पोषण के लिए और उनको स्वास्थ्य सेवाएं देने के लिए ही इसका गठन किया गया था यूनिसेफ का। इसके बाद में अब वर्तमान की मैं बात करता हूं तो आज विश्व के 190 देशों में ये अपनी सेवाएं देता है, बच्चों की मदद करता है, ये आपको ध्यान रख लेना है, ठीक है। तो यही इसका कार्य है यूनिसेफ का। और बात यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की कर लेते हैं अब। 11 दिसंबर को भारतीय रिजर्व बैंक का नया गवर्नर किसे नियुक्त किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखिए, तो आपका राइट आंसर होगा ये चुना गया है जो यहाँ पे जो शक्तिकांत दास है ये रिजर्व बैंक यानी कि जो आरबीआई है इसके नए गवर्नर चुने गए हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कल कि जो रिजर्व बैंक के जो मतलब कि जो गवर्नर थे वर्तमान में उनका क्या नाम था, जो अभी हाल ही में जिन्होंने इस्तीफा दे दिया है, जो उर्जित पटेल थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। और जो नए बने हैं वो कौन बने हैं, जो शक्तिकांत दास है, ठीक है। ये क्वेश्चन यहाँ से ये बनता है। दूसरा क्वेश्चन जो बनेगा यहाँ से वो यह है कि ये कौन से नंबर के गवर्नर चुने गए हैं, तो आपको ध्यान रखना है ये देश के 25वें गवर्नर बने हैं। क्वेश्चन डायरेक्ट बनता है कि भारत के 25 रिजर्व बैंक के 25वें गवर्नर कौन बने गए हैं या फिर शक्तिकांत दास कौन से नंबर के गवर्नर बने हैं, तो ये 25वें नंबर के गवर्नर बने हैं, ठीक है। और इससे पहले जो उर्जित पटेल थे वो 24वें नंबर के थे। देखिए अगर यहाँ पे बात करते हैं तो ये इससे पहले जो है जो आर्थिक मामले विभाग है भारत का, उसके पूर्व सचिव भी रह चुके हैं, ठीक है। बात करते हैं देखिए यहाँ पे थोड़ा सा आरबीआई के बारे में भी हम जान लेते हैं, रिजर्व बैंक के बारे में। तो ये भारत का एक केंद्रीय बैंक है और ये क्या करता है, जो देश के जो और बैंक है उनको उनका संचालन करता है। और इसकी स्थापना की गई थी 1 अप्रैल 1935 में इसकी आरबीआई की स्थापना की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, केंद्र सरकार ने तमिलनाडु में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए किस बैंक के साथ 31 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो आपका राइट आंसर होगा ये ऋण समझौता हुआ है एशियाई विकास बैंक के साथ। जो एशियाई विकास बैंक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसी के साथ केंद्र सरकार ने समझौता किया है। और इसका मकसद क्या है, जो तमिलनाडु जो स्टेट है वहाँ पे पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए ही ये समझौता हुआ है। यहाँ से डायरेक्ट जो समझौता राशि है वो भी पूछ ली जाती है, तो आपको ध्यान रखना है कितनी समझौता राशि है, 31 मिलियन डॉलर का ये ऋण समझौता हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हमने थोड़ा सा एशियाई विकास बैंक की बात की है, इसके बारे में हम जान लेते हैं। तो जो एशियाई विकास बैंक है एक तरीका का एक क्षेत्रीय विकास बैंक है और इस ये क्या करता है, जो इसके सदस्य देश है उनको ये आर्थिक सहायता उपलब्ध करवाता है, जो एशियाई विकास बैंक है, ठीक है। वर्तमान में इसके सदस्य देश कितने हैं, 67 सदस्य देश है जिनको ये आर्थिक सहायता उपलब्ध करवाता है। नेक्स्ट जो यहाँ से पॉइंट बनता है वो है इसका हेडक्वार्टर। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, फिलीपींस में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस संस्थान को साइबर सुरक्षा शिक्षा के लिए DSCI एक्सीलेंस अवार्ड 2018 से सम्मानित किया गया है? तो आपका राइट आंसर होगा आईआईटी खड़गपुर को। जो आईआईटी खड़गपुर है इसी को ये अवार्ड दिया गया है डीएससीआई एक्सीलेंस अवार्ड 2018, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो डीएससीआई क्या है तो आपको बता दें इसका फुल फॉर्म होता है data council, data security council of India, इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। जो क्या करता है देश के अंदर, जो हमारे इंडिया के अंदर जो भी जितने भी इंटरनेट से संबंधित या फिर जो साइबर सुरक्षा वगैरह होती है उनको जो है यही संभालता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसको ये अवार्ड किस क्षेत्र में दिया गया है, तो ये दिया गया है इसने देश भर में साइबर सुरक्षा और इंटरनेट सिक्योरिटी को बढ़ावा देने के लिए कई सारे महत्वपूर्ण योगदान दिए हैं और इसी वजह से ये पुरस्कार इनको दिया गया है डीएससीआई के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए बात करते हैं क्वेश्चन अगला।
भारत और चीन के बीच 10 से और 23 दिसंबर तक चलने वाले हैंड इन हैंड 2018 नामक युद्ध अभ्यास का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपका राइट आंसर होगा चेंगदू में इसका आयोजन किया जा रहा है। देखिए यहाँ से डायरेक्ट वो दो तरीके से ऑप्शन दिया जाता है, या तो उस जो स्थान है उसका नाम दे दिया जाता है या फिर कंट्री का नाम दे दिया जाता है। तो मोस्टली जो स्थान है उसी का नाम मिलता है, तो आपको ध्यान रखना है चेंगदू। चेंगदू कहाँ है? ये है चीन के अंदर, यानी कि इस बार इसका आयोजन कहाँ हो रहा है? चीन के अंदर हो रहा है, ये आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे जो क्वेश्चन बनता है वो है कि हैंड इन हैंड जो अभ्यास है वो किन देशों के मध्य सैन्य अभ्यास है? तो ये है भारत और चीन का एक सैन्य अभ्यास है, ठीक है। इसका आयोजन हो रहा है 10 से और 23 दिसंबर के बीच में ये चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए इसका जो उद्देश्य है इस बार आयोजन का वो यही है कि जो आतंकवाद है उसको रोकने के लिए जो ऑपरेशन वगैरह शुरू किए जाते हैं उनके लिए ये एक, एक तरीके से प्रशिक्षण होगा दोनों देशों के बीच में, ठीक है। और यहाँ पे चीन की बात की तो चीन की कैपिटल आप ध्यान रख लीजिएगा, बीजिंग जो है चीन की कैपिटल है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है अपना, निम्न में से कौन Asian Tour Order of Merit championship जीतने वाले पांचवें व सबसे युवा भारतीय बन गए हैं? तो आपका राइट आंसर होगा ये बन गए हैं यहाँ पे शुभंकर शर्मा। देखिए ये जो चैंपियनशिप है Asian Tour Order of Merit, ये किससे संबंधित है? ये है गोल्फ की ही एक प्रतियोगिता है, जो गोल्फ जो खेल होता है उसकी जो एक उसी से रिलेटेड एक प्रतियोगिता है। और इसको किसने जीत लिया है? शुभंकर शर्मा ने जीत लिया है, जो कि पांचवें भारतीय और सबसे युवा भारतीय बन गए हैं। यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि शुभंकर शर्मा का संबंध निम्न में से किस खेल से है? तो ये क्या बता हो जाएगा? गोल्फ हो जाएगा इसका सही आंसर, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हाल ही में एशियाई अकादमी क्रिएटिव अवार्ड्स 2018 की घोषणा की गई है, इसके संबंध में कौन सा कथन सही है? तो अभी जो एशियाई अकादमी क्रिएटिव अवार्ड्स है वो वितरित किए गए हैं, देखना है कौन सा इनमें से सही ऑप्शन है। पहला बोल रहा है कि सलमान खान को बिग बॉस के लिए बेस्ट होस्टिंग का अवार्ड दिया गया है इसके अंदर, तो बिल्कुल सही है, जो बेस्ट होस्टिंग का अवार्ड दिया गया है वो सलमान खान को दिया गया है, और किसके लिए दिया गया है? जो बिग बॉस शो है इनका, उसके लिए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे जो ऑप्शन है अनुराग कश्यप को सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड मिला है। जो भारतीय यहाँ पे जो फिल्म मेकर है अनुराग कश्यप, इनको सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड इसमें दिया गया है, तो ये भी सही है आपका। नेक्स्ट जो ऑप्शन है चीन के यू हेवी को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड दिया गया है, तो ये भी सही है यहाँ पे। और नेक्स्ट यहाँ पे देखिए आपके तीनों ऑप्शन सही है, तो आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी सही है। देखिए जो ये अवार्ड शो है एक तरीके से जैसे कि हमारे जो आईफा वगैरह अवार्ड होते हैं फिल्मों के लिए, वैसे ही एक इस एशिया लेवल का अवार्ड जिसमें जो एशिया की जो कंट्रीज है वो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन देखिए अपना, हाल ही में पद्मश्री विजेता और प्रसिद्ध इतिहासकार मुशीर अल हसन का निधन हो गया है। निम्न में से कौन सी पुस्तक इसके द्वारा लिखी, इनके द्वारा लिखी गई है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे पहली जो पुस्तक है इसका नाम है इंडिया पार्टीशन, तो ये भी इनके द्वारा लिखी गई है। दूसरा है पार्टनर्स इन फ्रीडम, ये भी इनके द्वारा लिखी गई है। तीसरा है कि फ्रॉम प्लुरलिज्म टू स्पिरिटिज्म, तो ये भी इनके द्वारा लिखी गई है। तो ये तीनों जो बुक्स हैं, ये तीनों कृति इन्हीं के द्वारा रची गई है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ये काफ़ी पॉपुलर इतिहासकार रहे हैं, ठीक है, और इनको पद्मश्री भी मिल चुका है सरकार के द्वारा। तो यहाँ से ये पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सी कृति इनकी है, ठीक है। तो ये कुछ पॉपुलर कृति है इनकी जो यहाँ पे आपको ध्यान में रख लेना है इनका नाम, ठीक है। India partition, partners in freedom, from pluralism to separatism, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रख लीजिएगा, ये तीनों इन्हीं के द्वारा लिखी गई है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हाल ही में निम्न में से किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस मनाया गया है? तो आंसर होगा 11 दिसंबर को हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय माउंटेन्स डे मनाया गया है, ये आप ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। और अगर यहाँ पे देखिए बात करते हैं तो 2003 में ये पहली बार मनाया गया था, जो यूनाइटेड नेशन है उसी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। तब से ये हर साल 11 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस के रूप में मनाया जाता आ रहा है। इस बार इसका जो विषय है वो भी आप ध्यान रख लीजिएगा, माउंटेन मैटर। माउंटेन मैटर्स जो है इस बार का इसका विषय है, ठीक है, थीम। इसका उद्देश्य यही है कि जो पहाड़ों में सतत विकास को बढ़ावा देने के लिए ही इसका यहाँ पे मनाया जाता है इसको। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है देखिए, खेलो इंडिया यूथ गेम्स के दूसरे संस्करण का आयोजन जनवरी 2019 में कहाँ किया जाएगा? तो आपका राइट आंसर होगा पुणे में। जो पुणे है वहीं पे इसका आयोजन किया जाएगा, महाराष्ट्र का जो शहर है, ठीक है। और इसका जो मतलब कि ये दूसरा संस्करण है ये भी आप ध्यान रख लीजिएगा। पहला संस्करण कहाँ हुआ था? अभी कुछ ही दिनों पहले इसका पहला संस्करण हुआ था नई दिल्ली के अंदर, आपको पता हो तो मैंने बताया था, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रख लीजिएगा। और यहाँ पे इसका जो आयोजन करवाया जा रहा है जा रहा है वो खेलो इंडिया जो कार्यक्रम है भारत सरकार का, उसी के तहत ये इसका जो है इन खेलों का आयोजन करवाया जाता है, ठीक है। और इसकी शुरुआत किसने की थी? जो खेल मंत्रालय है उसी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं, देखिए आज की जो क्विज है आपके लिए, इसका आंसर लिखना है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में। हाल ही में ब्यूनस आयर्स में संपन्न जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान 2022 में होने वाले जी ट्वेंटी सम्मेलन की मेजबानी किस देश को सौंपी गई है? यानी कि पूछा गया है कि जो 2022 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन होगा वो कौन से देश के द्वारा आयोजित करवाया जाएगा, उसकी मेजबानी कौन सा देश करेगा। तो जो भी आपका आंसर है लिखना है नीचे कमेंट बॉक्स में। सो गाइस ये थी आज की करंट अफेयर। आई होप आज की वीडियो जरूर जरूर आपको पसंद आई होगी। किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching us. धन्यवाद।